नमस्कार साथियों, मैं योगेश गुप्ता और मेरे साथ है अनुराग सर। देखिए है क्या, Group D की परीक्षाएँ धीरे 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 खत्म होती चली आ रही हैं, तो हम लोग का फर्ज बनता है कि हम लोग आपके सामने Group D का एक सटीक Cutoff लेके आएँ। लेकिन हम लोग ऐसा काम नहीं करने वाले कि आए और बता दिया पैंसठ नंबर, सत्तर नंबर, चौरासी नंबर, ये सब कुछ नहीं है ना। हम लोग जो भी Cutoff लाएंगे वो किसी अंदाजे में बेस्ड नहीं होगा, वो पूरा का पूरा कह सकते हो जो भी आपने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए, जैसे क्वेश्चन अटेम्प्ट किए, कितनी परसेंट आपकी अटेंडेंस रही, मतलब हम लोग वो सारे के सारे फैक्टर को पहले कंसीडर करेंगे, जो जो फैक्टर आपके कह सकते हो Cutoff को प्रभावित करेंगे। बात समझे ना। तो उसके लिए हम लोग क्या करने वाले हैं कि एक google फॉर्म आप सब लोगों से पहले भरवाएंगे। वो google फॉर्म में क्या होगा क्या नहीं होगा, वो फॉर्म कैसे आपको मिलेगा, वो फॉर्म जैसे ही आप लोग भर लोगे उसके बाद हम लोग, मैं तो नहीं सिर्फ अनुराग सर, थोड़ी सी उसमें गणित लगाएंगे, थोड़ा सा स्टेटिस्टिक्स वाला पोर्शन लगाएंगे और उस पोर्शन को लगाने के बाद फिर आपको फाइनली बता देंगे कि आपका जो Cutoff है वो क्या रहने वाला है। तो आज शनिवार के दिन आप लोग ये google फॉर्म भरना शुरू कर दीजिए। अगले एक हफ्ते तक आप लोग ये google फॉर्म भर देंगे और जो अगला शनिवार आएगा या उसके आसपास का किसी एक दिन में हम लोग आपको Group D का फाइनल Cutoff बता देंगे। तब तक मोस्टली हुबली जोन का भी, यानी लास्ट जो जोन है उसका भी पेपर हो चुका होगा। अब google फॉर्म कैसे मिलेगा, कहाँ मिलेगा, उसमें क्या-क्या भरना है, ये सारी की सारी बातें अनुराग सर प्लीज।
तो भाई आप सभी को नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपका Pathshala Railway Exams में। देखिए, जिस google फॉर्म की हम लोग बात कर रहे हैं जो कि आपके कंप्लीट डेटा को हम लोगों के पास तक पहुंचाएगा और काफ़ी सारे बच्चे इसको में इंक्लूड रहेंगे ताकि एक सटीक चीज़ आप लोगों के सामने आप लोगों के ही माध्यम से पहुंचाई जा सके। तो इस google फॉर्म में आपको अपना नाम लिखना होगा जिस नाम से आपने फॉर्म भरा था, प्लस उसके साथ आपका जो Group D का पेपर देने का रोल नंबर है वो लिखना होगा। उसके बाद कैटेगरी, जिस कैटेगरी में आप आते हैं, आप एससी कैटेगरी में आते हैं, जनरल में आते हैं, ओबीसी में आते हैं, ईडब्ल्यूएस में आते हैं, एसटी में आते हैं, किस में आते हैं। उसके बाद आपको एक कॉलम और मिलेगा जिसमें आपको जोन लिखे दिखाई देंगे कि किस जोन से आपने फॉर्म भरा है, तो उस जोन पर आपको टिक कर देना है। साथ ही साथ जब इसके बाद आप आगे देखेंगे इस फॉर्म में तो आपको एक ऑप्शन और दिखाई देगा जिसमें लिखा होगा कि नंबर ऑफ क्वेश्चन अटेम्प्टेड, यानी आपने कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं। तो जितने भी क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट किए हैं उसकी नंबरिंग की आपने 100 में किसी ने 60 अटेम्प्ट किए, किसी ने 84 अटेम्प्ट किए, किसी ने 78 अटेम्प्ट किए, कोई 55 ही अटेम्प्ट किया, तो जितने भी क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट किए वो वहाँ पर आपको लिखने हैं। अच्छा, एक चीज़ और समझनी है कि हम लोग जो Cutoff आपको देंगे उसमें एक कॉमनली ये मान के चलेंगे कि बच्चों की एक्यूरेसी इतनी होती है, कॉमनली सभी का एक कॉमन मान के चलेंगे।
कि अगर 100 बच्चे एग्जाम देते हैं तो मैं मान के चलता हूं कि प्रत्येक बच्चे ने अगर 70 क्वेश्चन किए तो 70 का 70 परसेंट यानी उनचास क्वेश्चन करेक्ट होंगे। 70 परसेंट अस्सी परसेंट जो भी डेटा के हिसाब से चीज़ें मिलेंगी उस पर ये मान के चलेंगे कि एक्यूरेसी इतनी होगी। फिर उसके बाद जो परसेंटाइल का नया फॉर्मूला आया है उस पर बेस रख के चीज़ों को देखा जाएगा, हम लोग उस पर डिस्कस करेंगे, थोड़ी मेहनत करेंगे, थोड़ी नहीं एक्चुअली में इसमें बहुत मेहनत होती है, आप भी समझते हो। तो मेहनत करने के बाद जो रिजल्ट निकलेगा, मलाई निकलेगी। जैसे दूध को जब वो किया जाता है, मट्ठे को मठा जाता है, तो उसके बाद जब जैसे मक्खन निकलता है तो वो मक्खन आप लोगों के सामने प्रेजेंट करेंगे, ठीक। और वो लगभग लगभग बिल्कुल सटीक Cutoff होने वाला है, ठीक है।
चलिए, तो अगर बात करते हैं कि ये google फॉर्म आपको मिलेगा कहाँ से, तो उसके लिए आपको क्या करना है कि ये वीडियो को पहले तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है कि मान लीजिए इस google फॉर्म को बीस हज़ार स्टूडेंट भरते हैं, है ना। उसके अलावा कह सकते हो अगर ये चालीस हज़ार, ये पचास हज़ार, ये साठ हज़ार तक भी चला जाता है, जिसमें बच्चे इनरोल करते हैं, इस फॉर्म को भरते हैं, तो जितने ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इस फॉर्म में हिस्सा लेंगे तो मैं हम लोग उस बात का जो Group D का Cutoff है वो सही तरीके से बता पाएंगे ना। अब सर बता देंगे कि आपको ये फॉर्म मिलने कहाँ से वाला है और क्या क्या कैसे आपको वो करना है।
देखिए, सबसे पहले तो आपको इस वीडियो के दो हिस्से जो होंगे, एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और दूसरा कमेंट बॉक्स, ठीक। इन दोनों में ही ये वीडियो का लिंक यानी कि गूगल जो फॉर्म है उसका लिंक आपको दोनों में मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, साथ में कमेंट बॉक्स में भी मिल जाएगा। और यदि जिन बच्चों को इस डिस्क्रिप्शन या कमेंट बॉक्स में लिंक नहीं मिल पाता है, वो Pathshala Railway Exams के Telegram channel, Pathshala Railway Exams के टेलीग्राम चैनल पर जाए, वहां पर आपको ये google फॉर्म का लिंक जो है वो मिल जाएगा, ठीक है।
इसका भी नाम दे दीजिए सर,
इसका नाम किस तरीके से है ये भी मैं आपको बता दे रहा हूँ। टेलीग्राम चैनल जो है वो इस तरीके से है, पाठशाला डैश रेलवे एग्जाम, ठीक है भाई। क्योंकि जब आप Pathshala Railway Exams लिखोगे तो आपको बहुत सारे मतलब टेलीग्राम चैनल मिल जाएंगे, लेकिन आपको बीच में पाठशाला हाइफन डॉट रेलवे एग्जाम लिखना होगा और वहां पर आपको जो चैनल मिलेगा तकरीबन तेरह से चौदह हज़ार बच्चे उसमें ऐड होंगे। तो इसी पर जाकर आपको ये लिंक भी मिल जाएगा, ठीक है। तो इस फॉर्म को जरूर भरिए ताकि एक सटीक Cutoff की एनालिसिस, एक सटीक Cutoff का विश्लेषण आप तक पहुंचाया जा सके।
ठीक है। और मैंने बताया कि हम लोग तो एक हफ्ता के आसपास समय लगेगा और एक हफ्ता बाद हम लोग इसका सटीक Cutoff लेके आ जाएंगे। फिलहाल वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, ज़्यादा से ज़्यादा नीचे कमेंट बॉक्स में भी आप कमेंट कर सकते हैं कि आपका कितना अच्छा नंबर रहा, वहाँ पर मैं लिंक भी डला दूंगा, वहाँ पर आप फॉर्म को भरिए, कमेंट रेट भी बताइए, एक्यूरेसी भी बताइए, मतलब मोस्टली डेटा जो हमारे पास रहेगा ना उससे हम लोग आपको हाँ सटीक Cutoff बता पाएंगे।
हम्म। आप लोगों के ही द्वारा दिया जाएगा।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और अगला शनिवार को जो वीडियो रहेगा वो तुम्हारा Cutoff का ही रहेगा। जय हिंद।